सत श्री अकाल दोस्तों, बिहार की राजधानी पटना में सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी का जन्म हुआ, जिन्होंने guru granth sahib जी को पूरा करने का काम किया और जिन्होंने इस पवित्र ग्रंथ को गुरु रूप देने का भी काम किया। गुरु साहिब जी को एक और श्रेय जाता है और वो ये कि उन्होंने पांच ककार का सिद्धांत भी सिखों को दिया, जिसका आज भी सिख धर्म में खास महत्व है। सिख धर्म में इन ककार को हर एक खालसा सिखों को धारण करना बेहद जरूरी बताया गया है। क्या है ये पांच ककार और क्या है इनका महत्व, आज के इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये पांच ककार हैं केश, कड़ा, कृपाण, कंघा और कचहरा यानी कि कच्छा, जिसे लेकर ऐसी मान्यताएं हैं कि किसी भी खालसा का पहनावा इन पांच चीजों के बिना पूरा ही नहीं हो सकता। चलिए जानते हैं इस बारे में। जब दिल्ली पर औरंगजेब का शासन चल रहा था तो उसका अत्याचार उफान पर था, जिससे गुरु गोबिंद सिंह जी तंग आ चुके थे और शुरुआत कर चुके थे सिखों को एकजुट करने की। साल 1699 था जब उस दिन vaisakhi मनाई जा रही थी। दूर दूर से संगत को बुलावा भेज दिया गया था। लोग लाखों की संख्या में इकट्ठा हो रहे थे। इतने सारे लोगों के बीच उसी दिन गुरु गोबिंद सिंह जी ने स्थापना किया खालसा पंथ का और पांच प्यारों को गुरु जी ने अमृत छकाया और सिख से उनको सिंह बनाया। उनको पांच ककार भी गुरु जी ने धारण करवाया। खालसा का तो मूल अर्थ हुआ वो ये कि वैसे सिख जो गुरु से जुड़ा है और वो किसी का भी गुलाम नहीं है, वो आज़ाद है, बिल्कुल आज़ाद। सिख धर्म के पांच ककार के बारे में थोड़ा विस्तार से हम इस वीडियो में बात करेंगे। इन पांच ककारों में सबसे पहले हम बात ककार कंघा की करेंगे। तो एक अमृतधारी सिख लकड़ी के कंघे को यूज में लाता है, जिसे वो अपने बालों में पगड़ी के नीचे रखता है। इस लकड़ी के कंघी को धारण करने के पीछे का कारण भी बेहद साइंटिफिक है। तो क्या है ये? दरअसल तब ऐसा समय हुआ करता था तब के दौर में जब बालों को साफ करने के लिए शैम्पू जैसी कोई चीज़ चलन में नहीं थी। तब एक सिख पानी और तेल से अपने बालों को साफ करता था। पर उनके लिए नियम ये बनाया गया कि दिन में कम से कम दो दफा तो उनको लकड़ी के कंघे से अपने केश साफ करने ही होंगे। आज भी एक अमृतधारी सिख ऐसा ही करता आ रहा है।
सुबह और शाम के वक्त लकड़ी के कंघे से अपने बालों को ज़रूर साफ करता है एक सिख। बालों को इस लकड़ी के कंघे से साफ करने से होता ये है कि सिर की त्वचा जो है वो हमेशा साफ रहती है और एक दूसरा जो लाभ होता है इस कंघे के करने से वो ये कि खून का जो प्रवाह है वो बहुत सही तरीके से होता है। चलिए अब दूसरा ककार की बात कर लेते हैं। दूसरे ककार के तौर पर नियम है कि कड़ा पहना जाए। कड़ा दाहिने हाथ में पहनना होता है। ये कड़ा सिख धर्म की सुरक्षा का एक बहुत जाना माना प्रतीक है। अब अगले ककार की बात करते हैं तो ये है कचहरा या कच्छा। अमूमन लोग जैसे अपने अंदरूनी कपड़े पहनते हैं उनसे कचहरा या कच्छा अलग है। नियम कहते हैं कि कचहरा सूती कपड़े से बना होना चाहिए। तब होता ये था कि जब सिख योद्धा युद्ध लड़ने जाया करते थे, इस दौरान उनको घुड़सवारी भी करनी होती थी। ऐसे में युद्ध के वक्त सिख योद्धाओं के तन ढके रहें इसके लिए और कपड़ों को लेकर किसी तरह की कोई परेशानी ना हो इसके लिए कचहरा बना पहनने की जो एक रवायत थी वो शुरू हो चुकी थी। तो ये भी जो है पांच ककार में शामिल कर लिया गया। अगले ककार की अगर बात करें तो ये है केश या फिर बाल। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी के हिसाब से केश अकाल पुरख की तरफ से सिख को दी गई एक बहुत बड़ी देन है। अकाल पुरख की तरफ से दिया गया एक बहुत बड़ा सम्मान है जिसको कभी भी खुद से अलग करना ही नहीं चाहिए। ऐसे में एक अमृतधारी सिख या फिर एक सिख के लिए अपने बाल कटवाना निषेध है, यानी सिखों को अपने बाल कटवाने ही नहीं चाहिए। सिख बालों को या यूं कहें कि अपने सिर को पगड़ी से ढकते हैं। अगले ककार के बारे में बात करते हैं और ये है कृपान या कृपाण, जिसे अमृतधारी सिख हर समय अपने कमर पर धारण करते हैं। नियमों पर गौर करें तो इसे धारण करने के लिए 24 घंटे कहा गया है, मतलब 24 घंटे से पहनना ज़रूरी है। गुरु गोबिंद सिंह जी की दी गई शिक्षा पर गौर करें, उनके उपदेशों पर गौर करें तो एक सिख को हर तरह की बुराई से लड़ने के लिए हमेशा हमेशा तैयार रहना होता है। इस सेगमेंट में इतना ही। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारे साथ बने रहें।
आप देख रहे हैं NedrickNews, साहस सच कहने का।